Hello friends, welcome back to my channel. मैं संचिता, Uncut Sanchita में आप सबका स्वागत करती हूँ। और आप सब कैसे हैं बताइए। सर्दी शुरू हो गई है तो सर्दी का मौसम सबको बड़े परेशान कर रही है। मुझे ठंडी बहुत पसंद है, बट बहुत सारा स्वेटर पहनना पड़ता है, वो मुझे नहीं पसंद, क्योंकि मुझे ना स्वेटर से एलर्जी होती है। मैं स्वेटर बहुत कम पहनती हूँ। इसके ऊपर दो तीन टी शर्ट डाल लूँगी और कॉटन के कपड़े कुछ भी लपेट लूँगी, बस स्वेटर नहीं पहनती। वुलन स्वेटर से मुझे एलर्जी होती है और पूरे बॉडी में ना इचिंग, सारा दिन मैं बस ऐसे ऐसे बंदर जैसे खुजाती रहूँगी। और आप सबको पता है ट्रॉफ़ी नहीं है, देखो मेरा बेड ऐसे ही खाली पड़ा है, तो क्या करें, नहीं है तो हम लोग को जीना पड़ेगा। और बहुत दिन हो गया मैंने ब्लॉग नहीं बनाया। बुझो सो रही है, देखो बुझो सो रही है, बुझो बहुत दुखी है क्योंकि उसको उसकी आदत है ना। तो मैंने सोचा थोड़ा सा एक ब्लॉग दिखाऊं। और अभी शाम हो रहा है, थोड़ा सा बिस्तर ठीक करूंगी। मैं सो के उठी हूँ और अभी चाय भी पीना है और पूजा पाठ भी करना है, तो मैंने सोचा थोड़ा सा आप लोगों से बात कर लेती हूँ और फिर इसलिए मैंने कैमरा पकड़ लिया। चलो क्या क्या करते हैं आप लोगों को दिखाती हूँ और उसके बाद फिर आती हूँ आप लोगों से बात करने। ओके
चलो नमस्ते। देखो मैं बिस्तर ठीक करने आ गई, पर सबसे पहले अपने बालों को ठीक करूँगी और मोबाइल को चार्ज में लगाऊँगी, क्योंकि दोपहर को मैं मोबाइल अपने साथ लेके सोती हूँ और हेडफोन वगैरह, तो इन लोगों को पहले समेट के रखना है, उसके बाद फिर बिस्तर को ठीक करना है। वैसे हम लोगों के घर में ना दोनों टाइम बिस्तर ठीक होता है, एक बार तो सुबह होता है जब आप सो के उठते हो तब, और एक बार दोपहर को भी बिस्तर ठीक करना पड़ता है, क्योंकि अभी सर्दी का टाइम है, चाहे सुबह हो चाहे शाम हो, आपको कंबल निकालना ही पड़ता है, तो उस टाइम फिर बिस्तर ठीक करना पड़ता है। और मैंने भी थोड़ा सा बिस्तर को ठीक कर लिया, क्योंकि अच्छा नहीं लगते घर में ऐसे कंबल पड़े रहे तो, और फिर बहुत बुरा सा लगता है, कोई कभी आ जाए कोई कभी आ जाए, तो इसलिए मैंने कंबल ठीक कर लिया। वहाँ कॉर्नर पे देखिए बूजो सोई हुई है, और फिर अभी बूजो को यहाँ इस कंबल पे ना थोड़ा सा लिटा दूँगी, वो कंबल के ऊपर सोने में उसको मज़ा आता है। तो मैंने बिस्तर ठीक करने के बाद अभी मुझे बहुत काम है। मेरे घर में दोनों टाइम खाना बनता है, सुबह भी खाना बनता है, शाम को भी खाना बनता है। चाहे हम तीन मेंबर हैं, बट हमारे घर में दोनों टाइम ताज़ा ताज़ा खाना बनता है, हम लोग बासी खाना नहीं खाते हैं।
तो अब मैं आ गई हूँ मेरे लड्डू गोपाल के पास। शाम के टाइम में बिस्तर ठीक न करने के बाद हाथ मुंह धो के मुझे पूजा करना होता है और पूजा में थोड़ा मुझे वक्त लग जाता है क्योंकि मेरे लड्डू गोपाल आए तो उनको भोग चढ़ाना, आरती करना। और ऊपर देखिए मेरे लड्डू गोपाल का वहाँ पर बेड भी पड़ा है तो उनको सुलाना, ये सब सेवा मैं डेली करती हूँ और मुझे बहुत अच्छा लगता है। आप में से किस किस को ये चीज़ अच्छी लगती है मुझे बताना ज़रूर। और पूजा पाठ करने के बाद फिर मुझे चाय भी बनाना है। अभी थोड़ी देर में हस्बैंड आ जाएंगे ड्यूटी से, फिर थोड़ी देर बातें करेंगे और फिर खाना बनाएंगे, रात हो जाएगी। मेरे यूट्यूब का भी काम रहता है, आप सबको पता है मेरे दो चैनल हैं, संचिता लाइफस्टाइल और Uncut Sanchita. मैं दोनों में अपना ब्लॉगिंग शेयर करती हूँ, इसमें हिंदी में करती हूँ, उसमें बंगाली में करती हूँ। बट मैं कोशिश करती हूँ जो भी मैं करती हूँ वो सबको दिखाने के लिए। और मेरे लड्डू गोपाल की ना एक बहुत अच्छी सी कहानी है, किसी दिन मैं आराम से आप सबको सुनाऊंगी, आज टाइम नहीं है। तो उसको मैंने अच्छा सा गर्म सा कपड़ा पहना दिया, सारे भगवान जी को मैंने वुलन कपड़ा पहनाया और मैं सबके लिए हाथ से ही बनाती हूँ। तो मेरा पूजा हो गया, अब मैं आ गई हूँ किचन पे और किचन पे अभी मैं खाना बनाऊंगी। आज मेरा प्लान है पाव भाजी बनाने का, क्योंकि आज सबको मन था, मेरे हस्बैंड को, मेरी छोटी बेटी को मन था कि कुछ पाव भाजी खाए। तो देखो यहाँ पर पाव रखा हुआ है और मैंने पाव भाजी को मसलने के लिए जो एक वो होता है उसको भी निकाल दिया। और मैं बेटी से कुछ बात कर रही थी, बंगाली में बोल रही थी, इस वजह से मैंने उसको काट दिया और मैं हिंदी में बात कर रही हूँ। और कढ़ाई में पाव भाजी रख दिया है, मैं पाव भाजी अभी तैयार कर लूँगी। और जिस टाइम हम खाना खाने जाएंगे ना, उस टाइम जो ये पाव है उनको सेंक लेंगे, क्यों सर्दी का टाइम है तो गरम गरम ही अच्छे लगते हैं। तो मैंने देखो ये इसको मसलना स्टार्ट कर दिया है, क्योंकि जितना अच्छी तरह से मसलेंगे उतनी पाव भाजी टेस्टी बनती है। और थोड़ी सी आलू और डाल दिया उसमें, तो अच्छी तरह से बनाएंगे। कभी-कभी रात को ना रोटी खाने का मन नहीं करता, कुछ चटपटा सा खाने का मन करता है, और सर्दी में तो ज़्यादा देखना पराठे, पूरी, पाव भाजी। और ये मेरी बेटी को बुलाया कि टेस्ट करके देखो, और ये टेस्ट करने के लिए यहाँ आ गई है और मुझे बोल रही मम्मी थोड़ा सा नमक कम है, तो मैंने बोला थोड़ा डाल दो, क्योंकि मुझे ना खाने का टेस्ट नहीं पता चलता है। चलो पाव भाजी खाते हैं और एंजॉय करते हैं। तो अगर सबको अच्छा लगा मेरा blog, like comment and subscribe करना चैनल को, बेल आइकन को ऑल कर देना। और मेरे सारे वीडियो पे मेरे जो दोस्त हैं जो मेरे वीडियो देख रहे हैं, सबसे मैं रिक्वेस्ट करूंगी आप लोग कमेंट पक्का करना। मुझे आप लोग कमेंट करते हो तो बहुत अच्छा लगता है।